नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9news। स्वागत है आप सभी का हमारे इस खास प्रोग्राम में। प्रोग्राम की शुरुआत इस वक्त हम कर रहे हैं उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव से। अगले साल उत्तर प्रदेश में होने वाले विधानसभा चुनाव को जीतने के लिए कांग्रेस पार्टी महासचिव प्रियंका गांधी ने एड़ी चोटी का जोर लगाना शुरू कर दिया। प्रियंका गांधी ने चुनाव से पहले कई पत्ते खोल दिए हैं और ये पत्ते हैं जो एकदम सही और सटीक जगह लगे हैं। प्रियंका गांधी ने ऐलान क्या किया है, प्रियंका गांधी को कांग्रेस में, प्रियंका गांधी को उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव में कितना फायदा मिलेगा, वोट प्रतिशत कांग्रेस के कितने बढ़ रहे हैं और जनता कांग्रेस की तरफ कितना झुक रही है और प्रियंका गांधी की लोकप्रियता उत्तर प्रदेश में कितनी है, आज इस पर बात करेंगे। आज बताएंगे कि किस तरह से उत्तर प्रदेश का माहौल बन रहा है कांग्रेस के लिए, उत्तर प्रदेश की तस्वीर बदल रही है प्रियंका गांधी के आने से और राकेश टिकैत कैसे गेम चेंजर साबित हो रहे हैं। दरअसल सबसे पहले बात कर लेते हैं कांग्रेस पार्टी की स्थिति के बारे में। उत्तर प्रदेश में कांग्रेस पार्टी का जलवा बरकरार है। आज उत्तर प्रदेश के अंदर कांग्रेस बीजेपी को बड़े अंतर से टक्कर दे रही है। वजह प्रियंका गांधी की मेहनत। प्रियंका गांधी ने लगातार उत्तर प्रदेश में जनता को अपने साथ जोड़ कर रखा, जनता की परेशानी को दूर करती नजर आई। प्रियंका गांधी ने जनता के एक एक मुद्दों पर काम किया और क्या देखने को मिला कि बहुत बड़े हद तक जनता प्रियंका गांधी के साथ खड़ी हो गई। जनता अब उत्तर प्रदेश के अंदर प्रियंका दीदी के आने का इंतजार कर रही है। जनता कांग्रेस को वोट देने की बात कर रही है। उत्तर प्रदेश में महिलाओं का समर्थन प्रियंका गांधी को जिस तरह मिला है, इससे तो तस्वीर और बदल गई। इससे साफ पता चलने लगा कि उत्तर प्रदेश में योगी सरकार के लिए सत्ता और दूर जाती नजर आ रही है। उत्तर प्रदेश में महिलाओं का बड़े स्तर पर प्रियंका गांधी को समर्थन करना ये बताता है कि उत्तर प्रदेश की महिलाएं प्रियंका गांधी के साथ उठकर खड़ी हो गई हैं। तभी प्रियंका गांधी ने कहा था कि द्रौपदी उठो और शस्त्र उठाओ, क्योंकि उत्तर प्रदेश में महिलाएं सुरक्षित नहीं हैं और महिलाओं को सुरक्षा के लिए अब खुद हथियार उठाने पड़ेंगे। इसीलिए महाभारत काल में द्रौपदी के साथ जो हुआ उसको देखते हुए प्रियंका गांधी ने मौजूदा समय में फैसला किया कि अब महिलाओं को आगे बढ़ाया जाएगा, महिलाओं को सशक्त किया जाएगा। इसका फायदा प्रियंका गांधी को मिल रहा है और महिला वोटर्स जो हैं, जो कांग्रेस के वोट शेयर है, वो बढ़ाते नजर आ रहे हैं। और फिलहाल प्रियंका गांधी ने युवा कार्ड खेला, बेरोजगारों को रोजगार देने का वायदा करके 20 लाख नौजवानों को सरकारी रोजगार देने का वायदा किया। जी हाँ, 20 लाख युवाओं को और बड़े स्तर पर प्राइवेट सेक्टर में रोजगार के अवसर।
प्रियंका गांधी के ये ऐसे ऐलान हैं जिससे उत्तर प्रदेश में कांग्रेस और मजबूत हो गई। और यहाँ पर मैं बात करूं किसान आंदोलन को चला रहे राकेश टिकैत की, किसान नेता राकेश टिकैत की। राकेश टिकैत अभी तक किसी राजनीतिक पार्टी के साथ जाते नजर नहीं आ रहे, ना ही किसी राजनीतिक पार्टी के नेता को मंच शेयर करने दिया है। लेकिन आपको बता दूं, बीते कुछ समय पहले क्या देखने को मिला था कि प्रियंका गांधी ने किसानों का मंच साझा किया था, वो किसानों के साथ मिलती नजर आई थी और कांग्रेस शुरू से किसानों के समर्थन में बात कर रही है। कांग्रेस पार्टी के कई नेता ये बोल चुके हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लिखित में अब ये देना पड़ेगा कि हाँ, वापस लिया गया है तीनों कृषि बिल, और संसद में जब तक इस बिल पर काम नहीं होगा तब तक नहीं माना जाएगा कि सरकार ने ये बिल वापस लिया है। तो शुरू से किसान आंदोलन के साथ कांग्रेस पार्टी जुड़ी जुड़ी रही थी। प्रियंका गांधी शुरू से कांग्रेस के साथ जुड़ी रही थी और उत्तर प्रदेश के लखीमपुर खीरी में जो घटना घटी, उस घटना के समय जो मृतक किसान थे, उन मृतक किसान के परिवार वालों से मिले रातों रात प्रियंका गांधी उनके घर पर पहुंची थी। अखिलेश यादव नहीं गए थे, मायावती नहीं गई थी या बीजेपी का कोई नेता नहीं गया था, प्रियंका गांधी थी जो उनसे मुलाकात करने पहुंची थी। तो फिलहाल क्या देखने को मिल रहा है कि कांग्रेस पार्टी ने शुरू से किसान आंदोलन का समर्थन किया है, किसानों का समर्थन किया है और चुनाव से पहले राकेश टिकैत अब अपनी स्थिति मजबूत कर लेना चाहते हैं, क्योंकि उन्हें पता लग गया है कि मोदी सरकार किसान आंदोलन को खत्म करने की कोशिश कर रही है। यानी तीन कृषि बिल वापस लेने की बात करके किसान आंदोलन को कमजोर किया गया, लेकिन राकेश टिकैत अब कांग्रेस की तरफ रुख करते नजर आएंगे। ऐसा देखा जा रहा है कि किसान आंदोलन को समर्थन करने वाली कांग्रेस ने शुरू से जो बात कही है और उत्तर प्रदेश के अंदर राकेश टिकैत ना तो बीजेपी के साथ जाते हैं, ना वो अखिलेश यादव के साथ जा रहे हैं, ना बसपा के साथ जा रहे हैं और ना ही अन्य राजनीतिक पार्टी के साथ, क्योंकि वो ये देख रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में जब से कांग्रेस मजबूत स्थिति में हुई है तब से जनता का झुकाव कांग्रेस की तरफ है। ऐसे में राकेश टिकैत प्रियंका गांधी के साथ हाथ मिला सकते हैं। अगर राकेश टिकैत प्रियंका गांधी से हाथ मिलाते तो पश्चिमी उत्तर प्रदेश के जो वोटर है वो तुरंत कांग्रेस की तरफ चले आएंगे, क्योंकि राकेश टिकैत यही चाह रहे हैं कि उनके साथ जो बड़ा समर्थन है वो उनके साथ खड़ा रहे और जिस ओर वो जाए उनके साथ वो वहां पर चलता दिखाई दे। तो यहाँ पर पश्चिमी उत्तर प्रदेश के जो वोटर है वो प्रियंका गांधी के साथ आते नजर आएंगे। पश्चिमी उत्तर प्रदेश का वोटर अगर कांग्रेस के साथ जुड़ जाता है तो कांग्रेस का वोट शेयर बहुत बड़े आसमान तक पहुंच जाएगा। इससे कांग्रेस पार्टी उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव में किस चीजों को बदल सकती है। दरअसल राकेश टिकैत इस वक्त गेम चेंजर साबित हो रहे हैं। राकेश टिकैत का बड़े स्तर पर किसी एक राजनीतिक पार्टी के साथ मिलना यानी बहुत बड़े हद तक तस्वीर बदलती नजर आएगी। इसीलिए बीजेपी ने बहुत सोच समझकर कार्ड खेला। तीन कृषि बिल वापस लेकर राकेश टिकैत को बीजेपी के समर्थन में लाने की कोशिश की गई है ताकि राकेश टिकैत का गुस्सा भी शांत हो जाए और वो बीजेपी के समर्थन में आते नजर आए। अगर राकेश टिकैत बीजेपी के समर्थन में चले गए तो पूरी तरह से तस्वीर बीजेपी के साथ दिखती नजर आएगी, लेकिन राकेश टिकैत अभी ऐसा नहीं कर रहे हैं। राकेश टिकैत पीएम मोदी की चालाकी को समझ रहे हैं, वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की उन बातों को भी समझ रहे हैं जो उन्होंने कही है। ये देखा जा रहा है कि जब तक संसद सत्र शुरू नहीं होगा, जब तक संसद के दौरान इस बिल पर बात नहीं होगी, तब तक आंदोलन खत्म नहीं होगा। क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बहुत सोच समझकर ये काम उठाया, क्योंकि अगले साल उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव है, मार्च के समय, मार्च के आखिरी समय से चुनाव की शुरुआत हो सकती है और फिलहाल जो संसद में बिल पेश किया जाएगा उसको दो तीन महीना तो उतना तो लगेगा। तो यहाँ पर जब तक चुनाव नहीं होते तब तक जनता को अपनी तरफ करने का जो कार्ड खेला गया, ये कार्ड इतना सही साबित होता नजर नहीं आ रहा। उत्तर प्रदेश की जनता ये समझ रही है कि चालाकी की गई है। उत्तर प्रदेश की जनता इस बार बदलाव चाहती है। उत्तर प्रदेश की जनता ये चाहती है कि इस बार योगी जी अपनी सत्ता छोड़ें, योगी जी अपनी कुर्सी छोड़ें, क्योंकि अब मौका कांग्रेस को दिया जाना चाहिए। अब लाइव प्रोग्राम जब हम करते हैं, हमारे साथ बहुत सारे दर्शक जब जुड़ते हैं, वो ये कहते हैं उत्तर प्रदेश के कई जिलों से आते हैं, वो उत्तर प्रदेश के कई जिलों से जुड़ते हैं, वो कहते हैं कि हमने बहुजन समाजवादी पार्टी को मौका दिया है, हमने समाजवादी पार्टी को मौका दिया, यानी कि बसपा को मौका देकर देख लिया, समाजवादी को मौका देकर देख लिया, बीजेपी को भी मौका देकर देख लिया, लेकिन कांग्रेस को मौका नहीं दिया गया है। तो अब कांग्रेस को मौका देंगे और देखेंगे कि प्रियंका गांधी के आने से कितना बदलाव होता है। देखिए यहाँ पर बहुत बड़ी बात क्या है कि कांग्रेस ने अभी ऐलान नहीं किया है कि उनकी तरफ से मुख्यमंत्री चेहरा कौन होगा, और अगर कांग्रेस इस बात का ऐलान कर देती है कि कांग्रेस की तरफ से मुख्यमंत्री चेहरा प्रियंका गांधी होंगी, तो पूरी तरह तस्वीर उत्तर प्रदेश में पलट जाएगी, क्योंकि उत्तर प्रदेश की जनता तो प्रियंका गांधी के साथ चलती नजर आ रही है। उत्तर प्रदेश की जनता ने प्रियंका गांधी को पहले ही मुख्यमंत्री मान लिया है और मुख्यमंत्री मानना इसका मतलब अगर ऐलान होता है तो कांग्रेस की 100% जीत उत्तर प्रदेश में हो रही है और लोकसभा चुनाव में भी कांग्रेस बड़े अंतर से चुनाव जीत रही है। चलिए आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।